संजीव कौशल, जिसे तुनिशा का मामा बताया जा रहा है, उनके ऊपर भी कई सारे एलिगेशंस लगे हैं। आज तुनिशा का जन्मदिन है। तुनिशा के जन्मदिन पर उनके सभी फैंस और उनके घर वाले भी, उनके चाहने वाले काफ़ी ज़्यादा दुखी, क्योंकि तुनिशा हमारे बीच नहीं है। लेकिन आए दिन उनके केस में नए नए अपडेट्स आ रहे हैं, ऐसे अपडेट्स जो सबको चौंकाने वाले हैं। कुछ दिनों पहले तक तुनिशा की मां ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और उस प्रेस उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई सारे एलिगेशंस लगाए थे। उन्होंने लव जिहाद, धर्म परिवर्तन कराना, उसके बाद से हिजाब पहनना, टैटू ज़बरदस्ती बनवाना, उर्दू सिखाना, ऐसी कई सारी एलिगेशन शीज़ान और उसके परिवार के ऊपर लगाए थे। ये भी बताया था कि शीज़ान और उसका परिवार उनसे दूर रहता था, जिसके बाद से 2 जनवरी को शीज़ान के परिवार ने आके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और उन सभी सवालों के जवाब दिए थे। और जो भी जवाब दिए थे वो जवाब सुन के कहीं ना कहीं जायज़ लग रहा था कि शायद केस में ऐसा हो सकता है। उसके बाद से ही बहस का दौर चालू हो गया है। उसी ज, उसी जवाब के बाद जो शीज़ान की बहन है उन्होंने ये भी एलिगेशन लगाया था कि जो तुनिशा के मामा हैं वो आ, बल्कि उनके सौतेले पिता हैं। ये जो एलिगेशन था, ये जो एलिगेशन है उसके उसके ऊपर जो तुनिशा के मामा हैं जिनको डिनोट किया जा रहा है, उन्होंने सफाई दी है, उनका बयान आया है। अगर आप बयान को हम आपको बताएंगे कि उन्होंने बयान में क्या क्या कहा है, तो उन्होंने साफ साफ इसको इनकार करने की कोशिश नहीं की। मतलब उनके बयान से ऐसा नहीं लग रहा, मुझे तो नहीं लग रहा। उन्होंने कहीं पे भी नहीं कहा है कि आ, मैं उसका मामा ही हूँ, ये मेरे खिलाफ झूठी अफवाहें फैलाई जा फैलाई जा रही हैं, मेरी छवि को ख़राब करने की कोशिश की जा रही है, ऐसा उन्होंने कुछ नहीं कहा। उन्होंने ऐसा कहा कि मैं इनके परिवार को लगभग बीस सालों से जानता हूँ, पंद्रह बीस सालों से जानता हूँ, और जो मेरी बेटी है और जो तुनिशा है उन दोनों का बर्थडे हमने लगभग, रितिका नाम है उनकी बेटी का, बीस साल उसकी भी उम्र है, उन दोनों का बर्थडे हमने लगभग सोलह साल तक साथ में सेलिब्रेट किया है। हम परिवार के साथ ही थे और मैं मैं क्या सभी यही चाहेंगे कि तुनिशा जैसी बेटी सबको मिले। ये उनके बोल थे। उन्होंने इस बात को डिनोट किया है कि हाँ, वो चाहते हैं कि तुनिशा जैसी उनकी बेटी हो, लेकिन इन, उन्होंने साफ साफ इस बात से कभी भी इनकार नहीं किया है। अब ये एलिगेशन क्यों लग रहा है, ये एक अलग मामला है, ये एक अलग, अब ये मामला यहाँ तक पहुंच गया कि लोग अब पर्सनल छवि को भी एक दूसरे के ऊपर उछालने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच इस एक अपडेट और आया है, वो अपडेट ये है कि तुनिशा और उसकी फैमिली के साथ उसका रिलेशन कैसा था, इसकी भी जांच अब पुलिस करेगी पुलिस करेगी। पहले पुलिस शीज़ान की फैमिली की तरफ से ही जांच कर रही थी, लेकिन जब शीज़ान की फैमिली की तरफ से सबूत पेश किए गए तब पुलिस को कई सारी बातें सामने, जैसे कि हमने कुछ दिन पहले आपको एक ऑडियो क्लिप भी सुनाया था, जिस जो ऑडियो क्लिप तुनिशा का था, तुनिशा ने किसको भेजा था वो ऑडियो क्लिप, वो तुनिशा ने शीज़ान की माँ को वो ऑडियो क्लिप भेजा था जिसमें वो उसे अम्मा कह के डिनोट कर रही हैं और वो रो रही हैं और रोते हुए ये कह रही हैं कि आ, मुझे नहीं पता मेरे साथ क्या हो रहा है। इसके बाद से प्रेस कॉन्फ्रेंस में शीज़ान के घर वालों ने यही बताया था कि जो तुनिशा की माँ थी वो उसे टॉर्चर किया करती थी। अब इन सभी बातों के सामने आने के बाद तुनिशा के माँ पे भी कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं। क्या टॉक्सिक रिलेशनशिप था उसकी माँ और तुनिशा के बीच में, क्या कुछ और मामला था? अब पुलिस इस पर जांच करेगी, पुलिस रिश्तों को भी लेकर जांच करेगी और उन दोनों के बीच के रिलेशन को भी लेके जांच करेगी कि आखिर इन दोनों के बीच में क्या खिटपिट थी। अब देखने वाली बात यह होगी कि पुलिस जब सामने आएगी, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स के साथ सामने आएगी, सबूतों के साथ सामने आएगी, तो क्या कुछ निकल के सामने आता है।